दासी ने सोने के परात में पानी भर करके आंगन में रखा। पानी हिल रहा था। ठाकुर जी ने कहा, मैया ये परात क्यों रखी गई है? मैया केकई ने कहा, इसी में चंद्रमा को बुलाऊंगी। ठाकुर जी ने कहा अच्छा। जब तक पानी हिल रहा था तो चंद्रमा का प्रतिबिंब भी ठीक से दिखाई नहीं पड़ रहा था। तो तब तक मैया ने थोड़ी कहानी सुनाई। मैया ने कहा, लाला तू आंखें बंद कर ले, बस अभी इसी थाली में मैं चंद्रमा को बुलाती हूं। लाल जी ने आंखें बंद की और मैया ने कुछ लोरी सुनाई और कुछ कहानी बताई। तब तक पानी स्थिर हो गया। जब पानी स्थिर हो गया, पानी में चंद्रमा का प्रतिबिंब जब दिखाई पड़ने लगा तो मैया केकई ने कहा, ले बेटा चंद्रमा आ गया। ठाकुर जी दौड़ पड़े उस चंद्रमा को लेने के लिए। ज्यों ही पानी में हाथ लगाया, पानी हिला और चंद्रमा का प्रतिबिंब हिलने लगा। आपको बतावें, ये तो कथा में शब्दों में हम लोग व्याख्या करें तो ये कहते हैं कि चंद्रमा का प्रतिबिंब था, लेकिन यथार्थ ये था कि भगवान राम का स्पर्श प्राप्त करने के लिए, राम जी के सानिध्य को प्राप्त करने के लिए साक्षात चंद्रमा ही आ गए थे उस थाल के अंदर। ऐसा नहीं था कि प्रतिबिंब ही था, चंद्रमा ही आ गए रामचंद्र से मिलने के लिए। ठाकुर जी ने ज्यों ही हाथ लगाया, पानी हिला, चंद्रमा भी हिलने लगे। ठाकुर जी ने तुरंत हाथ बाहर निकाल लिया। राम लला ने कहा, मैया ये तो कोई जंतु है, कोई जीव है, कहीं ये मुझे काट न ले। मैया केकई ने कहा, हां बेटा ये तो पानी का जंतु है, पानी से प्रकट हुआ है, समुद्र से प्रकट हुआ है, ये तो पानी का जंतु है। ठाकुर जी ने कहा, नाना मुझे तो डर लग रहा है। मैया ने कहा, अच्छा तुझे डर लग रहा है तो मैं इसे हटा देती हूं। तुरंत उस परात को मैया ने हटवा दिया। ऐसी अद्भुत लीलाएं भगवान करते हैं। कबहू की शशि मांगत आर करें, कबहू प्रतिबिंब निहारी डरे, कबहू करताल बजाई के नाचत। कभी तो अकेले ही ठाकुर इतने मगन हो जाते कि अपनी ताली बजा बजा करके स्वयं नाचते ठाकुर जी। मैया उनकी इस लीला को देख करके आनंद लेते। कबहू करताल बजाई के नाचत, मातु सबे मन मोद बरे। कबहू दिशि आए कहें हटके, पुनि लेत सोई जहि लागी अरे। कभी कभी तो ठाकुर जी ऐसी जिद करते, गोस्वामी जी महाराज कहते हैं जिस बात की जिद पकड़ लेते, जब तक वो वस्तु मिल न जाए तब तक ठाकुर मानते ही नहीं।
लेत सोई जेहि लाग अरे, जिस चीज के लिए अड़ जाते कि मुझे ये चाहिए तो फिर करना ही करना है, कहीं से भी वो उस वस्तु की व्यवस्था की जाती। ऐसा बाल हठ, ऐसी लीला। गोस्वामी जी महाराज कहते हैं, अवधेश के बालक चारि सदा तुलसी मन मंदिर में विहरें। गोस्वामी जी महाराज प्रार्थना करते हैं कि अवधेश के कुमार ये चारों बालक मेरे मन मंदिर में विहार करें। ठाकुर की ये बाल छवि, बाल लीला मेरे हृदय में आनंद प्रदान करती रहे, ऐसी प्रार्थना गोस्वामी जी ने की। ऐसी ऐसी विलक्षण बाल लीलाएं भगवान श्री राम की होती हैं। धीरे धीरे ठाकुर जी बड़े हुए। एक दिन मैया ने लाला को स्नान कराया, स्नान करा करके पालना में लिटा दिया और पालना में लिटा करके अपने इष्ट देव रंगनाथ भगवान का पूजन करने के लिए गई। एक बार जननी अनवाये कर सिंगार पलना पौढ़ाए, निज कुल इष्ट देव भगवाना पूजा हेतु कीन स्नाना। अपने इष्ट देवता रंगनाथ भगवान की पूजा के लिए मैया ने स्नान किया, नैवेद्य बनाया और रंगनाथ भगवान का पूजन किया। श्री रंगनाथ भगवान अयोध्या के कुल देवता। इस समय रंगनाथ भगवान दक्षिण भारत में विराजते हैं। श्रीरंगम में, कावेरी नदी के मध्य में, उभय कावेरी के मध्य में रंगनाथ भगवान विराज रहे हैं, क्योंकि भगवान श्री राम ने रंगनाथ भगवान का वो दिव्य विग्रह विभीषण जी को दे दिया था। विभीषण जी महाराज भगवान को लेकर के लंका जा रहे थे। रंगनाथ भगवान की लंका जाने की इच्छा नहीं हुई और रंगनाथ भगवान वहीं कावेरी के मध्य में विराजमान हो गए। वो रंगनाथ भगवान अयोध्या के कुल देवता और रंगनाथ भगवान का वो विग्रह किसी कारीगर के द्वारा नहीं बना है, किसी कारीगर ने, किसी मूर्तिकार ने नहीं बनाया है। वो स्वयं व्यक्त भगवान है। आद्यमेतत् स्वयं व्यक्तम विमानम रंग संज्ञकम। आद्यमेतत् स्वयं व्यक्तम, विश्व की सर्वप्रथम मूर्ति है रंगनाथ भगवान की मूर्ति। आद्यमेतत् स्वयं व्यक्तम, और स्वयं भगवान प्रकट हुए। कहां से? क्षीर सागर से। भगवान नारायण के संकल्प से ही क्षीर सागर से वो दिव्य मूर्ति रंगनाथ भगवान की प्रकट हुई थी। और रंगनाथ भगवान की उस मूर्ति को भगवान ने ब्रह्मा जी को दिया था।
और ब्रह्मा जी ने उस मूर्ति को इक्ष्वाकु मनु को दिया था और इक्ष्वाकु मनु के बाद उस मूर्ति की पूजा अयोध्या में राम जी के समय तक होती आई। फिर राम जी ने वो मूर्ति विभीषण जी को दे दी। विभीषण जी महाराज लेकर के लंका जा रहे थे तो भगवान वहीं कावेरी के मध्य में विराजमान हो गए। आज भी वो विराजमान हैं। दक्षिण भारत में लोग जाकर के रंगनाथ भगवान का दर्शन करते हैं। वही रंगनाथ भगवान अयोध्या के इष्ट देवता, उन्हीं की पूजा के लिए मैया कौशल्या ने स्नान किया, नैवेद्य बनाया और नैवेद्य बना करके जब भोग लगाया तो भोग लगाते समय मां कौशल्या ने जब ध्यान किया कि त्वदीयं वस्तु गोविंद तुभ्यमेव समर्पये, हे गोविंद आपकी वस्तु मैं आपको अर्पित कर रही हूं। भोग जब लगाया, ध्यान किया तो ध्यान में देखती हैं कि राम लला जी मंदिर में बैठ करके लड्डू खा रहे हैं। मैया कौशल्या ने आंख खोला तो देखती क्या है, जो ध्यान में रूप था वही सामने प्रकट। राम लला जी मंदिर में बैठ करके लड्डू भोग लगा रहे। मैया ने कहा अरे ये तो मेरा लाला है, यहां कैसे आ गया? इसको तो मैंने स्नान करा करके पालना में पौढ़ाया था, ये मेरा बालक नहीं हो सकता, क्योंकि मेरा बालक तो चल नहीं पाता है, वो तो अभी बालक है, वो तो पालना में लेटा, यहां वो कैसे आ सकता है, चलो मैं देखूं। और मैया कौशल्या दौड़ पड़ी और दौड़ती दौड़ती पालना के पास गई। जाकर के पालना में देखा तो रामलला पालना में लेटे थे। मैया ने सोचा मेरा लाला जब पालना में है तो ये मंदिर में कौन है। फिर दौड़ती दौड़ती आई मंदिर में तो देखती क्या है, मंदिर में भी रामलला जी बैठे हैं और लड्डू पा रहे हैं।
इहा उहा दुई बालक देखा,
इहा उहा दुई बालक देखा,
मति भ्रम मोहि ज्ञान विशेखा,
मति भ्रम मोहि ज्ञान विशेखा।
देख राम जननी अकुलानी,
देख राम जननी अकुलानी।
प्रभु हंसी दीन मधुर मुस्कानी,
प्रभु हंसी दीन मधुर मुस्कानी।
मैया ने आकर के मंदिर में देखा तो वहां भी भगवान विराजमान थे। यहां वहां दो ही बालक देखा। मां कौशल्या व्याकुल हो गई। देख राम जननी अकुलानी। मां कौशल्या को व्याकुलता हुई और मां की व्याकुलता को देख करके भगवान मुस्कुराने लगे। प्रभु हंसी दीन मधुर मुस्कानी। भगवान ने मुस्कुराना शुरू कर दिया। भगवान हंसने लगे, मुस्कुराने लगे। बोले भगवान मुस्कुराने लगे, इसका मतलब? बोले अब अद्भुत लीला होने जा रही। भगवान का मुस्कुराना क्या है? वेदव्यास जी महाराज कहते हैं, हासम जनोन्माद करी च माया, हासम जनोन्माद करी च माया। भगवान का हंसना ही भगवान की माया है। भगवान जब हंसते हैं तो अब कोई विलक्षण लीला होने वाली है, मुस्कुराए अब कुछ होगा। क्या हुआ? बोले ठाकुर जी ने ऐसी माया प्रकट की। क्या माया? बोले कौशल्या जी ने देखा भगवान राम के दिव्य विराट रूप का दर्शन मां कौशल्या को हुआ।
दिख रहा माँ कहीं निज अद्भुत रूप अखंड।
अद्भुत रूप अखंड,
दिखरावा माँ कहीं निज अद्भुत रूप अखंड।
रोम रोम प्रति लागे कोटि कोटि ब्रह्मांड।
रोम रोम प्रति लागे कोटि कोटि ब्रह्मांड।
दिख रहा माँ कहीं निज अद्भुत रूप अखंड।
हाँ अद्भुत रूप अखंड, हाँ अद्भुत रूप अखंड।
भगवान ने अपनी मां कौशल्या को अपने विराट रूप का दर्शन करा दिया। दिखरावा मातहि निज अद्भुत रूप अखंड, विराट रूप का दर्शन कराया। मां ने देखा रोम रोम प्रति लागे कोटि कोटि ब्रह्मांड।
ब्रह्मांड।
भगवान के एक एक रोम में करोड़ों करोड़ों ब्रह्मांड दिखाई पड़ने लगे। अगणित रवि शश शिव चतुरानन बहुगिर सरित सिंधु महिकानन। अनेक चंद्रमा, अनेक सूर्य, अनेक ब्रह्मा सब भगवान के रोम रोम में दिखाई पड़ने लगे। ऐसे विराट रूप का भगवान ने दर्शन कराया। ये लीला श्री रामावतार में भगवान ने एक बार की, अपनी मैया को अपने विराट रूप का दर्शन एक बार कराया। और कृष्णावतार में भगवान ने अपनी मैया यशोदा को अपने विराट रूप का दो बार दर्शन कराया। एक बार भगवान श्री कृष्ण ने दूध पीते हुए ऐसी लीला की, दूध पी चुके थे। मैया ने ज्यों ही भगवान को अपने पयोधर से अलग किया, कन्हैया कृष्ण को, तो भगवान ने जम्हाई ली। भगवान ने जब जम्हाई ली तो मैया ने देखा कि भगवान के मुख में ही अनंत अनंत ब्रह्मांड दिखाई पड़ने लगे। और दोबारा बोले एक बार ठाकुर जी ने मिट्टी खाई। सखाओं ने आकर के कहा, मैया तेरे लाला ने माटी खाई, जसोदा सुन माई। माई तेरे लाला ने माटी खाई। मैया को रोष आ गया। मैया ने कहा, च्योरेदारी के तेने मिट्टी खाई। ठाकुर जी ने कहा, मुंह में मिट्टी रखे थे, बोल सकते नहीं थे, इसलिए हिला दिया सिर, बोले मैंने नहीं खाई। नाहम भक्षितवान अम्ब, हे अम्ब मैंने मिट्टी नहीं खाई। मैया ने कहा अगर तेरी बात सत्य है तो तू अपना मुहड़ा दिखा, मैं तेरा मुख देखूंगी। ठाकुर जी ने कहा देख ले। ठाकुर जी ने अपना मुख खोल करके अपनी मैया को जब दिखाया, यशोदा रानी को, तो संपूर्ण ब्रह्मांड दिखाई पड़ने लगा, अनंत अनंत ब्रह्मांड लाल जी के मुख में। तो विराट रूप का दर्शन, अपनी विराट लीला का दर्शन भगवान ने अपनी मैया यशोदा को दो बार कराया और श्री रामावतार में एक बार। ऐसे अद्भुत बालक भगवान हैं। इसीलिए गोस्वामी जी ने पहले ही कहा अद्भुत रूप निहारी। भगवान अद्भुत बालक हैं। तमद्भुतम बालकमंबुजेक्षणम। अद्भुत बालक का मतलब, बोले बालक शब्द का एक अर्थ तो यह है कि जो बच्चा हो उसको बालक कहते, और बालक शब्द का एक अर्थ यह है बाले बाले कम, कम माने ब्रह्मांड, जिसके एक एक बाल में एक एक रोम में ब्रह्मांड विद्यमान हो उसको कहते हैं बालक। ऐसे बालक राम जी हैं। भगवान ने अपनी मैया को अपने विराट रूप का दर्शन कराया। श्री गोस्वामी जी महाराज कहते हैं कि तुलसी अस बालक सो नहीं नेह। ऐसे बालक से, ऐसे रामलला से अगर जीवन में नेह नहीं हुआ तो कहा जप जोग समाधि किए। कितना भी जप करो, समाधि लगाओ, जोग करो, सब बेकार है। ऐसे ठाकुर से प्रेम हो जाए, ऐसे ठाकुर के इस बाल रूप से हमें प्रीति हो, यही जीवन का सबसे बड़ा लाभ है। तुलसी अस बालक सो नहीं नेह, कहा जप जोग समाधि किए। नर वे खर सूकर स्वान समान, कहो जग में फल कौन जिए। जिसने ऐसे ठाकुर के चरणों में प्रेम नहीं किया वे मनुष्य कौन हैं? बोले वो मनुष्य के रूप में सुअर हैं। गोस्वामी जी महाराज कहते हैं जिन मनुष्यों को, जिन पुरुषों को ऐसे ठाकुर से प्रेम नहीं हुआ वे मनुष्य नहीं है महाराज, वो तो सूकर हैं। उनसे अच्छे तो सुअर और कुत्ते हैं। नर वे खर सूकर स्वान समान, कहो जग में फल कौन जिए। ऐसे ठाकुर के चरणों में प्रेम करना ही जीवन का सार है। धीरे धीरे ठाकुर जी और बड़े हुए। अब माताएं मनाने लगी। क्या मनाने लगी? माताएं देवताओं को मनाती हैं और कहती हैं पगनी कब चली हो चारों भैया,
पगनी कब चली हो चारों भैया, पगनी कब चली हो चारों भैया, पगनी कब चली हो चारों भैया पगनी कब चली हो
चारों भैया।
प्रेम पुलक लाए सुवन सबन सब,
प्रेम पुलक लाए सुवन सुवन सब।
कहत सुमित्रा मैया,
कहत सुमित्रा मैया।
पगनी कब चली हो चारों भैया।
पगनी कब चली हो
चारों भैया, पगनी कब चली हो चारों भैया।
गीतावली में श्री गोस्वामी जी महाराज का ये भाव है कि माताएं मनाती हैं पगन कब चली हो चारों भैया। ये चारों भाई कब अपने से चलना सीखेंगे, ये कब चलना सीखेंगे, कब ये चलेंगे। इस प्रकार माताएं भगवान से मनाती हैं पगन कब चली हो चारों भैया। धीरे धीरे कुमार बड़े हुए और चलने लगे। अब चलने लगे तो महाराज इनकी लीला और विलक्षण हो गई। कभी चल करके ड्योढ़ी से बाहर चले जाएं, कभी कहीं चले जाएं, तो माताएं दौड़ दौड़ करके पकड़ती, कहीं गिर न जाएं, कहीं चोट न लग जाए। और जब धीरे धीरे मित्रों के बीच में जाकर के खेलने लगे, सखाओं के बीच में खेलने लगे, तो अब तो ऐसी स्थिति हो गई कि माताएं बुलाती हैं फिर भी ठाकुर नहीं आते। श्री गोस्वामी जी महाराज वर्णन करते हैं कि एक दिन श्री चक्रवर्ती जी महाराज भोजन करने के लिए बैठे और चक्रवर्ती जी ने मां कौशल्या से कहा, महारानी चारों कुमार कहां हैं, बुला करके ले आओ, भोजन का समय हो गया। तो मां कौशल्या ने कहा, बालक तो खेल रहे हैं बच्चों के साथ। बोले जाओ बुला करके ले आओ। चक्रवर्ती जी ने माता जी को भेजा।
भोजन करत बोले जब राजा, नहीं आवत तजीबान समाजा।
भोजन करत बोले जब राजा, नहीं आवत तजिबाल समाजा।
कौशल्या जब बोलन जाई, ठुमुक ठुमुक प्रभु चलई पराई।
कौशल्या जब गोलन जाई, ठुमुक ठुमुक प्रभु चलहि पराई।
निगम नीति के अंत
न पावा, ताही धरे जननी हट धावा। निगम नीति सिद्ध अंत न पावा, ताही धरे जननी हट धावा। ताही धरे जननी हट धावा, ताही धरे जननी हट धावा।
चक्रवर्ती जी ने बुलाया, भोजन करत बोल जब राजा। इन तीन पंक्तियों में भक्ति के महत्वपूर्ण सिद्धांत का निरूपण है। ये तीन पंक्तियों में भक्ति के अत्यंत महत्वपूर्ण सिद्धांत का निरूपण किया गया है। पहला सिद्धांत, बोले पहला सिद्धांत ये कि भक्त किसे कहते हैं? बोले भक्त वो है जो भोजन करते समय अपने ठाकुर को याद करे। खाली आरती उतारो, फूल माला पहनाओ और आपके सामने खाने की प्रिय वस्तु आ जाए और ठाकुर की याद ना आवे तो समझो अभी भक्ति पक्की नहीं है। भोजन आते ही पहले ठाकुर की याद आवे, पहले मैं अपने ठाकुर को भोग लगाऊं, ये भक्ति का सूत्र है। तुम्हें ही निवेदित भोजन करही प्रभु प्रसाद पटभूषण धरही, उच्छिष्ट भोजिनो दासाह तव मायाम जये मही। भगवान को भोग लगा करके पाना यही वैष्णव भक्ति। बिना ठाकुर को भोग लगाए जो पाता है वो पाप खाता है, अन्न नहीं खाता, वो पाप का भक्षण करता है। गीता में भगवान ने कहा कि भुंजते ते त्वघम पापम ये पचन्त्यात्म कारणात्। जो अपने लिए भोजन बनाता है और अपने बैठ करके खा लेता है वो पाप खाता है। भुंजते ते त्वघम पापम, वो पाप को खाता है। क्यों? बोले पचन्त्यात्म कारणात्, वो अपने लिए भोजन बनाया और स्वयं बैठ करके खा लिया। बोले तो क्या करें? बोले भोजन अपने लिए मत बनाओ, भगवान के लिए बनाओ। प्रसाद तो आपको मिलेगा ही, लेकिन भावना बनाते समय यह होनी चाहिए कि हम ठाकुर के लिए रसोई बना रहे, अपने लिए नहीं बना रहे, और भगवान के लिए बना रहे हैं, इसलिए पूरी पवित्रता के साथ, शुद्धि के साथ, नियम के साथ और भाव से, और ठाकुर के लिए भोजन बना करके फिर ठाकुर को अर्पित करो, भगवान को भोग लगाओ और फिर उस प्रसाद को ग्रहण करो। कहने का तात्पर्य कि भोजन के लिए, भोजन के समय में भगवान की याद आवे और भगवान को खिला करके हम खाएं, ये भक्ति की ये भक्ति का मूल सिद्धांत है, यही भक्ति। और हम बहुत पूजा करें, दिन भर माला जपें, लेकिन भोग के समय, भोजन के समय भगवान की याद नहीं आती तो आपकी भक्ति अभी अधूरी है। पद्म पुराण में चक्रिक भील की कथा है। चक्रिक नाम का एक भील था, भील जाति का था, हमेशा चोरी करता था, बदमाशी करता था। एक दिन कहीं कथा सुनने पहुंच गया। कथा सुनने क्या पहुंचा, कथा हो रही थी, बैठ गया। कथा में महाराज ने सुनाया कि जीवन में जीव स्वार्थ के कारण अनेक पाप करता है, उन पापों के परिणाम स्वरूप उसे नरक में जाना पड़ता है, पाप की यातनाओं को भोगना पड़ता है। उन बातों को सुनकर के उस चक्रिक भील का मन बदल गया। उसने सोचा मैंने बहुत पाप किया है, मेरा उद्धार कैसे होगा। कथा जब समाप्त हुई तो कथा सुनाने वाले व्यास जी के चरणों में गया और जाकर के चक्रिक भील ने कहा, महाराज मैं बहुत बड़ा पापी हूं, मेरा उद्धार कैसे होगा। तो जो कथा सुना रहे थे महात्मा जी, उन्होंने एक लड्डू गोपाल जी की छोटी सी मूर्ति उस चक्रिक भील को दे दी। व्यासपीठ पर कोई चढ़ाया था, व्यासपीठ पर लोग पूजा पाठ की सामग्री चढ़ाते ही, कोई लड्डू गोपाल जी की मूर्ति भी ला करके रख गया था। उस छोटी सी मूर्ति को दे दिया, बोले ले जाओ, इनकी पूजा करना, बस तुम्हारे सारे पाप दूर हो जाएंगे, तुम पवित्र हो जाओ। चक्रिक भील तो भील था, उसको पूजा की विधि मालूम नहीं थी। उसने कहा महाराज पूजा कैसे होती मुझे मालूम नहीं, मैं तो पढ़ा लिखा नहीं हूं। तो कथा सुनाने वाले व्यास जी ने कहा बस तुम एक काम करना, कुछ भी खाना तो पहले इनको खिला देना। बोले कैसे खिलाएंगे? बोले जो कुछ भी खाना हो इनके सामने रख देना, तुलसी डाल देना और भाव से निवेदन कर देना कि हे प्रभु आपकी वस्तु मैं आपको अर्पित कर रहा हूं, फिर बाद में उस पदार्थ को तुम खा लेना। यही सबसे बड़ी सेवा है, इसी भक्ति से तुम्हारा उद्धार हो जाएगा। गुरु के वचन में विश्वास। वो चक्रिक भील ठाकुर जी के विग्रह को लेकर के आया। श्रृंगार उंगार करना तो उसे मालूम नहीं था, जैसे तैसे ठाकुर जी को पत्ता उत्ता बिछा करके बैठा दिया। अपनी कुटिया में झोपड़ी में रखता था, जो कुछ मिले ठाकुर जी को भोग लगाता और पाता। एक दिन ऐसा हुआ कि वो बीमार पड़ गया, 3 दिन तक बिस्तर पर ही पड़ा रहा, उठ नहीं पाया। तीसरे दिन जब थोड़ी शक्ति आई उसके अंदर, स्वास्थ्य कुछ ठीक हुआ, तब उसे याद आया, अरे 3 दिन हो गए मैंने अपने भगवान को कुछ भोग नहीं लगाया, ठाकुर भूखे होंगे। अपने भोजन की चिंता नहीं, भगवान के भोजन की चिंता थी उसे कि ठाकुर को मैंने भोग नहीं लगाया।
और गुरुजी ने एक बात और कही थी, कुछ भी भगवान को भोग लगाना तो पहले चख लेना कि ठाकुर जी के लायक है कि नहीं। जैसे सबरी चख करके भोग लगाती थी। स्वयं आसाद्य माधुर्यम निरीक्ष परिवीक्ष च, स्वयं फल की मधुरता को चीख करके चख करके तब भगवान को अर्पित करती थी। यही उपदेश गुरुजी ने चक्रिक भील को किया था कि पहले उस वस्तु की स्वाद का परीक्षण कर लेना, क्योंकि भगवान तो बड़े सुकुमार हैं और भगवान तो मधुर वस्तु का उपभोग करते हैं, इसलिए मीठी वस्तु, स्वादिष्ट वस्तु का ही भोग लगाना भगवान। 3 दिन बीत गया। तीसरे दिन जब उस चक्रिक भील को थोड़ी चेतना आई तो उसे याद आया, अरे मैंने तो ठाकुर जी को कुछ भोग ही नहीं लगाया। चल पड़ा कि कुछ ढूंढ करके ले आवे। वर्षा ऋतु थी, कहीं कोई फल मिला नहीं। जामुन का एक पेड़ लगा हुआ था। जामुन के पेड़ में ऊपर एक फल दिखाई पड़ा, पका हुआ काले रंग का। चक्रिक ने सोचा ये फल मिल जाता तो मैं ठाकुर को भोग लगा लेता। किसी प्रकार प्रयास करके उस फल को उसने तोड़ा। फिर उस फल को जब लिया तो एक ही फल था जामुन का। सोचने लगा अब इसको अगर चखेंगे तो भोग कैसे लगाएंगे, एक ही फल है, चखने में आधा खत्म हो जाएगा। तो उसने बुद्धिमानी की कि जामुन की जो डंठल थी उस डंठल को तोड़ा और सोचा इसी को धीरे से जीभ से चाट करके इसका स्वाद पता लगा लें कि खट्टा है कि मीठा, तब भगवान को अर्पित करेंगे। और उस जामुन को मुख में ज्यों ही रखा, वो जामुन चिकनी सटक गई और गले में चली गई। अब जब गले में चली गई तो चक्रिक भील ने देखा, अरे बिना भगवान को भोग लगाए पेट में चला जाए ये तो अपराध हो जाएगा। जामुन जब सरक करके गले में गई तब तक बाएं हाथ से उसने अपने गले को पकड़ लिया। महाराज वेदव्यास जी लिखते हैं, तावत सब्बेन हस्तेन गलरंधम प्रबंध सहा। बाएं हाथ से उसने अपने गले को जोर से पकड़ा और दबाने लगा कि वो जामुन बाहर निकले, लेकिन वो तो जाके अटक गई महाराज, अब न भीतर जाए न बाहर जाए। बहुत प्रयास करने पर भी वो जामुन जब बाहर नहीं आई तो चक्रिक भील की दृढ़ता देखो कि भगवान को बिना भोग लगाए कैसे इसको गले के नीचे उतारूं। अंत में जब वो जामुन बाहर नहीं निकली तो चक्रिक भील ने क्या किया, एक हाथ से तो बाएं हाथ से गले को पकड़े था, दाहिने हाथ से छुरी को उठाया और यहां से काट करके जामुन को बाहर निकाली। और निकालने के बाद उस जामुन को धो करके ठाकुर के चरणों में रखा। तब तक मूर्छित होकर के गिर पड़ा, क्योंकि रक्त की धारा बह रही। इसकी इस भक्ति से भगवान प्रकट हो गए। भगवान ने प्रकट होकर के उस चक्रिक भील को अपनी गोद में उठा लिया। भगवान ने जब उसे गोद में उठाया उसी समय उसका घाव ठीक हो गया, वो स्वस्थ हो गया। भगवान नारायण ने चक्रिक भील से कहा, चक्रिक, तूने अद्भुत भक्ति की, मैं तुम्हारे ऊपर प्रसन्न हूं, वरदान मांगो, क्या चाहिए? ब्रह्मत्वम वा शिवत्वम वा विष्णुत्वम वापि दीयते। अगर तुम कहो तो आज मैं तुमको ब्रह्मा बना दूं, आज कहो तो मैं तुमको शिव के पद पर प्रतिष्ठित कर दूं, क्योंकि तुमने मेरे संतोष के लिए, मेरी प्रसन्नता के लिए अपने गले तक को काट दिया। चक्रिक भील ने कहा, मुझे ब्रह्मा का पद नहीं चाहिए, मुझे शिव का पद नहीं चाहिए, मुझे तो आपका पादारविंद चाहिए, मुझे परम पद चाहिए, आपके चरणों की भक्ति चाहिए। भगवान ने चक्रिक भील को भक्ति का वरदान दिया। कहने का तात्पर्य कि भगवान को बिना भोग लगाए पा लेना ये महान अपराध है। ये भक्ति का सिद्धांत है। भगवान को पहले अर्पित करो, फिर उस पदार्थ को ग्रहण करो। इसीलिए जब दशरथ जी महाराज भोजन करने बैठे तो ठाकुर जी को याद किया। भोजन करत बोल जब राजा, और नहीं आवत तजिबाल समाजा। दशरथ जी ने बुलाया, राम जी नहीं आए। तो राम जी को बुलाने के लिए चक्रवर्ती जी ने कौशल्या जी को भेजा। अब यहां पर भाव यह है कि दशरथ जी महाराज कौन हैं? बोले ये ज्ञान स्वरूप हैं और कौशल्या भक्ति स्वरूपा हैं। और भगवान रामलला कौन है? परब्रह्म परमात्मा है। परब्रह्म परमात्मा को ज्ञान बुलाना चाहता है। परब्रह्म परमात्मा को ज्ञान स्वरूप दशरथ जी महाराज बुला रहे हैं, लेकिन राम जी नहीं आ रहे हैं। बोले तब दशरथ जी ने कौशल्या जी का सहारा लिया। कौशल्या जी से कहा जाओ तुम और राम जी को बुला के ले आओ। दशरथ जी के बुलाने पर जब राम जी नहीं आए तो दशरथ जी ने कौशल्या जी को भेजा कि आप जाओ राम जी को बुलाओ।